आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत छत्तीसगढ़ के इस पंचायत के मंच पर। लेकिन सबसे पहले शैलेश जी आपसे शुरुआत करते हुए, क्योंकि यहाँ पर नारा है बघेल है तो भरोसा है, तो अब ये भरोसा कायम रहने वाला है या इस भरोसे पर भ्रष्टाचार का डेंट लग चुका है? ईडी, सीबीआई, ये जो लगातार बीजेपी आरोप लगाती आ रही है, ये भरोसा कायम रहेगा इस बार?
देखिए, ईडी, आईटी, सीबीआई, दरअसल भारतीय जनता पार्टी को अपने छत्तीसगढ़ के कार्यकर्ताओं पे भरोसा नहीं रह गया है। वे भरोसा खो चुके अपने कार्यकर्ताओं के ऊपर। मुझे तो ऐसा दिख रहा है कि पोलिंग बूथ एजेंट भी इनके अधिकारियों और कर्मचारियों को नियुक्त न करना पड़े बीजेपी को। जहां तक आप भरोसे की बात कर रहे हैं, हमने कहा था धान का दाम ढाई हजार रुपए देंगे, पांच साल तक देंगे। पिछले साल हमने छब्बीस सौ चालीस और छब्बीस सौ साठ दिया, जो कहा उससे ज्यादा किया। हमने गंगा जल उठाया था ये कह के कि किसानों का कर्ज माफ करेंगे। हमने किसानों का नौ हजार छह सौ करोड़ का कर्ज माफ किया। दस दिन नहीं लगाए, एक दिन नहीं लगाया, दस घंटे नहीं लगाया, जैसे ही सरकार बनी हमने किसानों का कर्ज माफ किया। कोरोना की विपदा आई, लेकिन जनहित में छत्तीसगढ़ की सरकार काम करती रही। गांव-गांव में गोठान बनाए हैं। अब जो वर्मी कंपोस्ट भाजपा की सरकार में कंकड़ मिट्टी डला हुआ बाहर से आता था, अब चाय की पत्ती जैसा दिखने वाला वर्मी कंपोस्ट मिल रहा है और गांव की महिला समूह उससे लाभान्वित हो रही हैं। छत्तीसगढ़ में हाट बाजार क्लिनिक, बस्तर में क्या स्थिति थी इनकी सरकार में? मलेरिया, जापानी बुखार, लोग पीड़ित थे। अब हाट बाजार, जो आदिवासियों के हाट बाजार लगते हैं, वहां पे वैन जा रही है, डॉक्टर जा रहे हैं, वहां इलाज हो रहा है, वहां लेबोरेटरी टेस्ट हो रही हैं, मोहल्ला क्लिनिक चल रहे हैं और दाई दीदी क्लिनिक भी चल रहे हैं। जो महिलाएं हैं उनके इलाज के लिए दाई दीदी क्लिनिक की विशेष व्यवस्था हमारी सरकार ने की है। हमारा जोर स्वास्थ्य पे है। स्वामी आत्मानंद स्कूल, लोग केजरीवाल जी की स्कूलों की बातें करते हैं, एक हाथ बार हमारे छत्तीसगढ़ के किसी स्वामी आत्मानंद स्कूल को देख लीजिए। छत्तीसगढ़ की अस्मिता, छत्तीसगढ़ की पहचान, छत्तीसगढ़ की बोली भाषा। अब कार्यक्रमों में काजू कतली नहीं रखी जाती, ठेठरी और खुरमी रखी जाती है। तीजा और पोला जो छत्तीसगढ़ के त्योहार थे, उनमें कभी छुट्टी नहीं होती थी। माता कर्मा जयंती में छुट्टी नहीं होती थी, अब हमारी सरकार उनमें छुट्टी कर दे रही है। छत्तीसगढ़िया खेलों को प्रोत्साहन मिल रहा है। और एक मई को बासी दिवस मनाते हैं हम लोग। छत्तीसगढ़ के मजदूरों को और किसानों का भोजन बासी है।
गड़बो नवा छत्तीसगढ़, ठीक कहा ना मैंने?
आपने बिल्कुल ठीक कहा और आपके समर्थन में मैं एक बात, अपनी बात एक मिनट में पूरी करूंगा, आपसे अनुमति मांगूंगा। एक मई को हम बासी दिवस मनाते हैं। छत्तीसगढ़ के मजदूर और किसान का भोजन बासी है।
बड़े बड़े कलेक्टर और एसपी छत्तीसगढ़ के रहने वाले हो या ना हो, वो एक मई को बासी खा के अपनी फोटो ट्विटर और फेसबुक में डालते हैं।
नहीं, यही कलेक्टर, एक, एक छोटी सी बात मैं करूंगी क्योंकि आपने कलेक्टर का जिक्र किया। अब से लगभग एक घंटे पहले रमन सिंह जी यहां पर मौजूद थे, उन्होंने कहा कि सबसे बड़ा घोटाला कलेक्टर की नियुक्ति को लेकर होता है। इस प्रदेश में सबसे बड़ा भ्रष्टाचार करोड़ों का कलेक्टर की नियुक्ति को लेकर है।
मैं आधी लाइन में अपनी बात खत्म करूंगा। कलेक्टर और एसपी अगर फेसबुक में, ट्विटर में फोटो डालते हैं, उसका अर्थ समझ ही है। कोई पूछ सकता है छत्तीसगढ़ियों को क्या मिला। अगर कलेक्टर और एसपी को बासी का सम्मान करना पड़ रहा है, मजदूरों के भोजन का सम्मान करना पड़ रहा है, तो संदेश बहुत स्पष्ट, मुख्यमंत्री का संदेश, छत्तीसगढ़ की सरकार का संदेश कि उनको बासी खाने वाले मजदूर और किसान का भी सम्मान करना पड़ेगा। इसे संभव बनाया है छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार ने। जहां तक आप रमन सिंह जी के आरोपों की बात कर रहे हैं, जिस व्यक्ति का पंद्रह साल का कार्यकाल कलंकित रहा है, नान घोटाला, चावल घोटाला, नसबंदी कांड, गर्भाशय कांड, अखोड़वा कांड, छत्तीसगढ़ में वे सब कुछ देखे हैं। वो व्यक्ति घोटाले को लेके आरोप लगाते हैं। सूपा बोले तो बोले, चलनी भी बोले जिसमें बहत्तर छेद, शोभा नहीं देता रमन सिंह जी को इस तरह की बात करना।
बृजमोहन जी, इस बार भूपेश बघेल वर्सेस कमल की लड़ाई है, क्योंकि रमन सिंह जी का कार्यकाल पूरा हो चुका है, उसके बाद आप नई लीडरशिप नहीं खड़-, खड़ी कर पाए इस प्रदेश में, और इसका कहीं ना कहीं खामियाजा बीजेपी को होगा या फिर कमल के दम पर, पीएम के दम पर सरकार बन जाएगी।
देखिए, यहाँ की लड़ाई भूपेश वर्सेज कमल नहीं है, यहाँ की लड़ाई कांग्रेस वर्सेज बीजेपी है। क्योंकि कांग्रेस पार्टी ने तो बोल दिया है अब कोई चेहरा नहीं होगा, अब भूपेश चेहरा नहीं होंगे, सामूहिक नेतृत्व में चुनाव होगा। और सामूहिक नेतृत्व में क्योंकि कांग्रेस का विश्वास भूपेश बघेल जी से उठ गया है, इसीलिए तो दो महीने पहले टी एस सिंहदेव जी को, अ, उप मुख्यमंत्री बनाया गया है, इसीलिए कांग्रेस के अध्यक्ष को हटाया गया है, इसीलिए कांग्रेस के अध्यक्ष को हटाकर, अ, मंत्री बनाया गया है। कांग्रेस की जो पार्टी है वो सिर्फ इस बात से पहचानी जा रही है कि कितना पैसा कमाकर और सोनिया अम्मा जी को, राहुल भैया को और प्रियंका दीदी को पहुंचाया जा सकता है। ढाई ढाई साल के फार्मूले का क्या हुआ? खाली इनका काम एक ही है, छत्तीसगढ़ को एटीएम बना दिया है और छत्तीसगढ़ का पैसा, ये बात कर रहे थे, एक लाख करोड़ रुपए का भ्रष्टाचार छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल जी, कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने किया है। अगर आप पांच साल पहले रायपुर आते तो आपको लगता है कि ये मेट्रोपॉलिटन सिटी जैसा डेवलप हो रहा है।
आज पांच साल के अंदर रायपुर शहर को लोग गड्ढापुर कह रहे हैं, चाकूपुर कह रहे हैं, लूटमार का गढ़ कह रहे हैं, भ्रष्टाचार का गढ़ कह रहे हैं। जिस सरकार के दो आईएएस अधिकारी और दो विधायकों के ऊपर में भ्रष्टाचार के आरोप लगे, केस दर्ज हो, मतलब सरकारी तंत्र और पार्टी दोनों मिलकर किस प्रकार के छत्तीसगढ़ का शोषण कर रहे हैं। छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़िया, छत्तीसगढ़ी की बात करने वाले लोग खाली पैसा खाना, ये क्या छत्तीसगढ़ का पैसा नहीं है क्या? अगर शराब के घोटाले में दस हजार करोड़ रुपए का घोटाला किया, ये किसका पैसा है? कोयले में पांच सौ करोड़ का घोटाला किया, ये किसका पैसा है? गौठान में तेरह सौ करोड़ का घोटाला किया, ये किसका पैसा है? डीएमएफ में आठ हजार करोड़ का घोटाला किया, ये किसका पैसा है?
नहीं तो अगर
कैंपामंद में तेरह हजार करोड़ का घोटाला किया, ये किसका पैसा है?
नहीं तो अगर इतने ही
गरीबों के धान में पांच हजार करोड़ का घोटाला किया, ये
ठीक है,
मैं बता
किसका पैसा है?
ठीक है,
ये क्या छत्तीसगढ़िया का पैसा नहीं है?
अगर इतने ही घोटाले, इतने ही भ्रष्टाचार हो रहे थे तो पिछली बार ये सरकार बनाने में कैसे कामयाब हो गए? जनता को क्या ये घोटाले, ये भ्रष्टाचार दिख नहीं रहे थे? इतना लंबा फासला था आपकी सीटों में और इनकी सीटों में, ये कैसे संभव हो सका?
देखिए, संभव थोड़ी, उस समय इनकी सरकार थोड़ी थी। ये तो पांच साल से, ये तो पांच साल से सरकार में है और पांच साल में इन्होंने इतनी इंतहा कर दी है कि छत्तीसगढ़ की जनता कराहने लगी है कि कब ये सरकार जाए।
उस समय तो आपकी सरकार थी। हम्म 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 हम्म
और छत्तीसगढ़ में पंद्रह साल में जो विकास के काम हुए थे, मोदी जी की जो नौ साल की योजनाएं हैं, आज यहाँ के इक्कीस सोलह लाख ग्रामीण और पांच लाख शहरी आवासहीनों को घर नहीं मिल रहे हैं।
हम्म हम्म
इससे बड़ा पाप कोई हो सकता है? यहाँ के बहत्तर लाख घरों में नल लगना है, नल का पानी उनको नहीं मिल रहा है, इससे बड़ा कोई पाप हो सकता है? शराबबंदी के वादा करने वाले लोग जिन्होंने वोट लिए, आज उनको शराबबंदी के मामले में कहती है संभव नहीं है।
ठीक है,
तो वादा किसने किया था? मैंने किया था कि इन्होंने किया था?
ठीक है, घोटालों और उस पर जवाब ले लेते हैं शैलेश जी।
ये झूठ आजकल तो आजकल तो भूपेश बघेल को लबरा बोलने लगे हैं। लबरा का मतलब झूठा होता है, तो लबरा बोलने लगे हैं कि ये लबरा मुख्यमंत्री है, ये कोई काम नहीं कर रहा है।
हम्म
और ऐसे लबरा मुख्यमंत्री को, और खाली लबरा मुख्यमंत्री नहीं है, अब आपको बताऊं, अभी हम पच्चीस विधानसभाओं क्षेत्रों में गए परिवर्तन यात्रा में।
इस बार
नेहा जी, मैंने लोगों से पूछा ऐसा कोई है क्या जिसको दस हजार रुपए मिला हो गोबर से, जिसको बीस हजार मिला हो? बोले नहीं मिला। मैंने कहा किसी ने गोबर बेचा है? नहीं बेचा। तो मैंने कहा किसने बेचा? बोले कांग्रेसियों ने बेचा है। मैंने कहा कांग्रेसी आजकल गोबर देने लगे हैं क्या? गाय ने गोबर देना बंद कर दिया है। तो यह स्थिति है छत्तीसगढ़ की।
क्या भ्रष्टाचार एक बड़ा मुद्दा बनकर उभरेगा इस बार के चुनाव में आपके लिए? क्योंकि जिस तरीके के आरोप यहाँ पर बृजमोहन जी लगा रहे हैं वो कहीं ना कहीं जनता के जहन में भी तो होंगे ना।
देखिए, भाजपा के पास विकल्प क्या है भ्रष्टाचार का आरोप लगाने के अलावा? एक लाख करोड़ रुपए की भ्रष्टाचार की ये बात कर रहे थे, थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया ऐसा लगता है मुझे। एक लाख चालीस हजार करोड़ रुपया हमने लोगों को डायरेक्ट उनके खातों में ट्रांसफर करके राजीव गांधी गोधन न्याय योजना, राजीव गांधी किसान न्याय योजना, राजीव गांधी मजदूर भूमिहीन न्याय योजना के द्वारा पहुंचाया है। कुछ कंफ्यूजन है इनके मन में ऐसा लगता है। जहां तक कानून व्यवस्था की ये बात कर रहे थे, देखिए प्लीज नेहा जी, आपने मुझे कहा था नो ओवरलैपिंग,
ऐसा नहीं है, टोटल बीस हजार करोड़ रुपए पहुंचाया है। नेहा जी, नेहा जी,
बीच में नहीं बोलने देना,
आपने मैं बीच में नहीं
नेहा जी,
नहीं
बोला हूं, देखिए
नेहा जी,
वो बीच में नहीं बोले।
माफ करिएगा, मैं अनुमति, मैं आप फिर
टोटल बीस हजार करोड़ रुपए इन्होंने
आप अपनी अपनी
मैं भी बीच में बोलूंगा
पहुंचाया है, सिर्फ बीस
बात
और स्थिति अच्छी नहीं बनेगी, स्थिति अच्छी नहीं बनेगी, ये गलत बात, दिस is bad.
हजार करोड़। इन्होंने इन्होंने डेढ़ लाख करोड़ का कर्जा
एक एक करके
वे भाषण दे लंबा
लिया और बीस हजार करोड़ रुपए किसानों
बृजमोहन जी, एक
लंबा और हमको अपनी
के खाते में
एक एक
बात
पहुंचाया है।
करके, एक एक करके, ठीक है, आप बोलिए, आप बोलिए, अपनी बात पूरी कीजिए।
ना बोलने दी जाए, ये उचित नहीं है। उन्होंने बहुत लंबा भाषण दिया, हमको बोलने दीजिए, हमको भी अपनी बात कहने का अधिकार
बोलिए
नहीं नहीं नहीं
है,
बोलिए नितिन जी,
नहीं, एक सेकेंड
इस तरीके से मत करिए आप।
शैलेश जी बोलिए।
शैलेश जी, रमन सिंह ये कह के गए कि आपकी सरकार ने कोई भी नई योजनाओं की शुरुआत नहीं करी, जो रमन सिंह की सरकार ने योजनाएं शुरू करी थी उन्हीं को आगे बढ़ाया है।
म-,
जहां तक आवास की बात है, आपने कोई आवास से रिलेटेड नई योजना नहीं शुरू की, आपने प्रधानमंत्री आवास योजना को ही आगे बढ़ाया है। यही सब तमाम आरोप वो यहां से लगा कर गए।
देखिए, रमन सिंह जी जो कहेंगे उसका भी जवाब दूंगा, पहले बृजमोहन जी जो कह गए उसका तो जवाब देने दीजिए। कानून व्यवस्था की बात करते थे, जिनकी सरकार में राजधानी में महिला पुलिस के साथ बलात्कार हुआ था, वे आज हमको कानून व्यवस्था के बारे में शिक्षा देते हैं। वे लोग कानून व्यवस्था के बारे में बताते हैं जिनके शासनकाल में मीना खलखो के साथ बलात्कार हुआ और उसके आरोपी पकड़े नहीं गए। वे हमको कानून व्यवस्था के बारे में बात करेंगे जो मड़कम हिड़मे के साथ बस्तर में हुआ, सोनू सोनकू और बिजलू नामक लड़कों के साथ दस साल और चौदह साल के लड़के मृत्यु की खबर देने के लिए बगल में गांव में जा रहे थे, उनको गोली मार दी गई माओवादी बोल के। जो सारकेगुड़ा में हुआ, अपनी स्कूल में छठवीं कक्षा के टॉपर को गोली मार दी गई। देखिए, इस तरीके की झूठी निराधार अनर्गल बातों से चर्चा नहीं हो सकती। चर्चा के लिए जमीन पे उतरना पड़ेगा। जो काम भूपेश बघेल की सरकार ने किया है, छत्तीसगढ़ की पहचान के लिए किया है, छत्तीसगढ़ के विकास के लिए किया है। दरअसल एक लाख करोड़ का कोई घोटाला नहीं हुआ है, एक लाख चालीस हजार करोड़ किसानों के, मजदूरों के, भूमिहीनों के जेब में गए हैं और ये भाजपा से बर्दाश्त नहीं हो रहा है, क्योंकि ये तो पार्टी है अंबानी और अदानी की, ये तो पार्टी है पूंजीपतियों की, गरीबों का भला हो इनसे बर्दाश्त नहीं है। छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ की पहचान बढ़े ये इनको बर्दाश्त नहीं है, इसीलिए इनको परेशानी हो रही है।
छत्तीसगढ़ के मुद्दे तो अलग है ना सर, यहां पर नक्सलवाद आपके राज में बढ़ा है, ये आरोप बीजेपी लगाती है।
बिल्कुल झूठ आरोप है।
माओवाद जब 2003 में कांग्रेस की सरकार गई थी तो दक्षिण बस्तर के तीन ब्लॉकों तक सीमित था। बीजापुर उस समय ब्लॉक था, दंतेवाड़ा ब्लॉक था और सुकमा ब्लॉक था। भाजपा के रमन सिंह जी के 15 साल के शासनकाल में उस माओवाद ने बढ़ते बढ़ते 14 जिलों को अपने गिरफ्त में ले लिया था। कवर्धा तक माओवादी आ पहुंचे थे, ये सच्चाई है। रायपुर एयरपोर्ट जाते हुए माओवादियों की गिरफ्तारी हुई थी, ये सच है। रायपुर शहर में माओवादियों के स्लीपर सेल गिरफ्तार हुए थे, ये सच है। अनेक भाजपा नेताओं के माओवादियों से संपर्क उजागर हुए थे, ये भी सच है। हमारे शासनकाल में माओवाद में कमी आई है। हमने कांग्रेस के नेताओं की पूरी पीढ़ी को माओवादी हमले में झीरम में गंवाया। कहां गंवाया? ठीक उस जगह पे जहां भाजपा की सरकार ने सुरक्षा व्यवस्था नहीं मुहैया कराई थी, जहां पे आरोपी नहीं दी गई थी। विद्याचरण शुक्ल, नंद कुमार पटेल, महेंद्र कर्मा, उदय मुदलियार जैसे नेता, कांग्रेस की पूरी पीढ़ी के नेता शहीद हुए। भारतीय जनता पार्टी ने जो दशा करके रखी थी छत्तीसगढ़ की, फर्जी मुठभेड़, फर्जी आत्मसमर्पण, केपीएस गिल ने जो कुछ कहा उन्हें माओवाद की हालत सुधारने के लिए बुलाया गया था रमन सिंह जी के द्वारा। केपीएस गिल ने कहा छत्तीसगढ़ की रमन सिंह सरकार चाहती ही नहीं है कि यहां से माओवाद समाप्त हो। केपीएस गिल जाने माने देश के पुलिस विशेषज्ञ हैं, जिन्होंने पंजाब में उग्रवाद से लड़ाई लड़ी थी। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने सिर्फ दिखावा किया माओवाद से लड़ने के नाम पे। और आपको बता दूं आखिरी बात, उत्तर प्रदेश में कहां माओवाद है? एक जिले के छोटे से हिस्से में। अमित शाह और मोदी जी की सरकार उत्तर प्रदेश को ज्यादा मदद देती है माओवाद से लड़ने के लिए और छत्तीसगढ़ को कम मदद देती है। ये इनका छत्तीसगढ़ के प्रति सोच, ये इनका छत्तीसगढ़ के प्रति व्यवहार।
बृजमोहन जी, क्योंकि जिस तरीके से शैलेश जी यहाँ पर बता रहे हैं कि आपने रमन सिंह के वक्त पर माओवाद को लेकर, नक्सलवाद को लेकर ठीक तरीके से उचित कदम नहीं उठाए, लेकिन इसके बावजूद अगर इस बार आपको वापसी करनी है तो कौन से फैक्टर्स आपके लिए काम करेंगे? क्योंकि कांग्रेस ये कह रही है कि हमने जितने वादे अपने मैनिफेस्टो में किए थे नब्बे फीसदी पूरे किए इन्होंने।
नेहा जी, नेहा जी, मुझे एक तो वादे बता दें, इन्होंने कौन सी सड़क बनाई, इन्होंने कौन से पुल पुलिये बनाए, इन्होंने कितनी स्कूल की बिल्डिंग बनाई, इन्होंने कितनी कॉलेज खोली। छत्तीसगढ़ में एनआईटी कब आया, छत्तीसगढ़ में आईआईटी कब आया, छत्तीसगढ़ में लॉ यूनिवर्सिटी कब बनी, छत्तीसगढ़ में बीस हजार स्कूलों को साठ हजार स्कूल किसने बनाया? इन्होंने अपने एक कार्यकाल में एक प्राइमरी स्कूल नहीं खोली है, एक मिडिल स्कूल नहीं खोली है, एक हाई स्कूल नहीं खोली है। ये किस विकास की बात करेंगे? इन्होंने तो छत्तीसगढ़ को, रायपुर को गड्ढापुर बना दिया है। पूरे छत्तीसगढ़ में लोग सड़कों पर हैं कि हमारी सड़क नहीं बनेगी तो हम वोट, वोट का बहिष्कार करेंगे, हम आंदोलन करेंगे। आज इन्होंने पूरे छत्तीसगढ़ को नर्क बनाने का काम किया है। खाली इनको टेंडर, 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 और टेंडर में भी ये पहली बार मैं देख रहा हूं। मैं भी इरिगेशन मिनिस्टर रहा हूं, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर रहा हूं, टेंडर में कमीशन ले लेते हैं, बाद में टेंडर में काम नहीं होता, ठेकेदार रोता है। सब बड़े ठेकेदार की काम करेंगे तो पैसा कहां से आएगा? कमीशन खाने के अलावा कोई दूसरा काम नहीं है। रायपुर में सड़क के लिए पैसा नहीं है, परंतु मुख्यमंत्री निवास बनाने के लिए पैसा है, मंत्रियों के निवास बनाने के लिए पैसा है। वहां साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए खर्च कर देते हैं। क्यों? क्योंकि कमीशन खाना है। नया विधानसभा भवन बनाना है क्योंकि कमीशन खाना है।
नहीं
क्या जरूरत है उसकी?
नहीं तो आपका एजेंडा इस चुनाव में क्या है? इनके गड्ढे गिनाना या अपनी उपलब्धियां गिनाना जो रमन सिंह सर
हमारा एजेंडा है, हमारा एजेंडा है, हमारा एजेंडा है भ्रष्टाचारियों को हम जेल में डालेंगे, चाहे वो कोई बड़ा से बड़ा आदमी हो। छत्तीसगढ़ियों का अपमान करने वालों को हम जेल में डालेंगे, चाहे कोई वो बड़ा से बड़ा आदमी हो। आखिर मुख्यमंत्री जी
नहीं, जिस पर पॉक्सो एक्ट लगी उसको तो आपने टिकट दे दिया।
देखिए, ऐसा है, ये सब चीजें आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी आएगी तो पंद्रह साल में जो हमने काम किया उस गौरव को हम बढ़ाएंगे। मोदी जी नौ साल में जो काम किए हैं, केंद्र की योजनाएं हैं, उनको हम यहां पर लागू करेंगे, लोगों के जीवन स्तर को ऊंचा उठाएंगे, यहां पर स्वास्थ्य की व्यवस्थाओं को अच्छा करेंगे, यहां पर एजुकेशन की व्यवस्थाओं को अच्छा करेंगे, लोगों को सड़क देंगे, पानी देंगे, बिजली देंगे। मैं एग्रीकल्चर मिनिस्टर रहा हूं। ये ऐसा लगता है कि पच्चीस सौ रुपए में किसानों को खरीद लिया है। किसानों को नेट सेट हाउस नहीं मिल रहा है, किसानों को ग्रीन हाउस नहीं मिल रहा है, किसानों को पॉली हाउस नहीं मिल रहा है, किसानों को मल्चिंग सीट नहीं मिल रही है, किसानों को एग्रीकल्चर के उपकरणों में सब्सिडी नहीं मिल रही है, किसानों को तालाब बनाने के लिए पैसा नहीं मिल रहा है, किसानों को पंप के कनेक्शन नहीं मिल रहे हैं। एक लाख पचपन हजार पंप के कनेक्शन जिसके लिए इनको पंद्रह सौ करोड़ चाहिए, ये तीन सौ करोड़ बजट में रखते हैं और बजट का पैसा खर्च नहीं कर पाते।
पर बघेल जी तो ये कहते हैं कि मैं सन ऑफ द सॉइल हूं, किसान मेरे साथ है।
ये सन ऑफ द सॉइल, आपको ये बता दूं, ये सन ऑफ द सॉइल नहीं है, ये सन ऑफ द सोनिया गांधी है,
हम्म नहीं,
ये सन ऑफ द प्रियंका गांधी है, ये brother of the Priyanka Gandhi है, ये brother of the Rahul Gandhi है। सन ऑफ सॉइल, इन्होंने क्या किया छत्तीसगढ़ के लिए, जरा बताएं तो क्या किया है? एक किसानों को पच्चीस सौ रुपए देकर उसमें भी ये पैसा खा रहे हैं। अरे इक्कीस सौ छियासी रुपए तो मोदी जी दे रहे हैं, मोदी जी एक लाख करोड़ दे रहे हैं, बीस हजार करोड़ दे रहे हैं, अपना अपनी वाही वाही लूटते हैं।
यानी कि एक रुपया चलता है सेंटर से, यहां तक पहुंचते पहुंचते सिर्फ बीस पैसा जनता तक पहुंचता है, बाकी सब भ्रष्टाचार में चला जाता है, ये आरोप है।
अरे ये खाली बीस,
ये आरोप पूरी तरीके से गलत है। ये होता था, इनके पंद्रह साल में होता था। और माननीय बृजमोहन जी जिस भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, खासकर सोनिया जी को लेकर, मैं आपके सम्मानित मंच पे इस पे अपनी आपत्ति दर्ज कराना चाहता हूं। मैं किसी को रंगा बिल्ला बोलूंगा, किसी को मोदी शाह का कुछ बोलूंगा तो तकलीफ होगी।
नहीं सर प्लीज,
ऐसी भाषा का प्रयोग सम्मानित मंच में नहीं होना चाहिए।
नहीं नहीं
मैं इस पे कड़ी आपत्ति दर्ज कराता हूं। दूसरी बात, जो आप
सोनिया जी को क्या कहना चाहिए? सोनिया जी नहीं कहना चाहिए, और कुछ कहना चाहिए क्या?
नहीं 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 नहीं, तो
अम्मा नहीं कहना चाहिए? अम्मा तो, अम्मा तो,
सर प्लीज,
देश के लुटेरों को क्या कहना चाहिए?
अरे अम्मा, अरे अम्मा तो, अम्मा जो है, अरे अम्मा, अरे आप पांच साल में,
देश के लुटेरों को क्या कहना चाहिए? जिनने देश का सब कुछ बेच खाया, जिनको
सर प्लीज,
पांच साल में बीजेपी के एक व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई नहीं
सब कुछ बेच के दिया जा रहा था, उनको क्या
भाषा
कर पाए।
कहना चाहिए?
भाषा की
ये
मैं मैं तो
मर्यादा रखिए।
बृजमोहन जी बताएं।
सम्मानीय शब्द बोल, मैंने तो सोनिया अम्मा कहा है, क्या अम्मा बोलना गलत
नहीं नहीं,
नहीं नहीं, भाषा की मर्यादा
है क्या?
तो मैं रंगा
या
रखिए प्लीज सर।
बिल्ला,
सोनिया मम्मी बोलना गलत है क्या?
एक एक करके, एक एक करके,
रंगा बिल्ला को अंकल बोलना चालू कर दूं क्या इनके?
सोनिया बोल, बताइए आप नेहा जी, मैं आपसे पूछता हूं,
इनके रंगा बिल्ला को कका बताने लगूं क्या?
एक सेकेंड, एक सेकेंड सर,
क्या सोनिया बोलना गलत है क्या? सोनिया
नहीं नहीं, मेरी
आप लोग
अम्मा बोलना गलत है
आप अपनी
आपस में लड़
क्या?
शब्दावली को लेके है,
लीजिए, मैं चली जाती हूँ।
नहीं, मैं जो बोल रहा हूं, मैं कोई गलत शब्दों का उपयोग किया क्या मैंने?
गलत शब्दों का उपयोग सरासर हो रहा है,
अगर ये, अगर ये रंगा बिल्ला बोलेंगे तो फिर भी
इससे कोई सार्थक बात नहीं हो रही है, आप लोग आपस
बिल्कुल गलत शब्दों।
हम चोर लुटेरे डकैत बोलेंगे, अगर ये रंगा बिल्ला बोलेंगे तो
में लड़ रहे हैं। सर समय जाया हो रहा है,
वे
मैं चोर लुटेरे हम डकैत बोलेंगे।
सर समय जाया हो रहा है,
दरअसल बृजमोहन जी अपनी बात कह लेते हैं और सामने वाला बोलने लगे तो व्यवधान डालने की कोशिश करते हैं, ये अच्छी बात नहीं
बृजमोहन जी समय जाया हो रहा है, फालतू में आप लोग आपस में लड़ रहे हैं। आप अपनी बात रखिए, भाषा की मर्यादा रखिए, आप दोनों से निवेदन है।
जी। केंद्र सरकार से हमें राशि नहीं, अड़चने मिलती है। पहले साल हमने ढाई हजार किसान को धान का दाम दिया, कहा अगर एक रुपया धान के समर्थन मूल्य से आप ऊपर देंगे तो छत्तीसगढ़ में बने एफसीआई के गोदामों में छत्तीसगढ़ के किसानों के धान से बना चावल नहीं रखा जाएगा। फिर हमने राजीव गांधी किसान न्याय योजना लाई, तब बारदाने नहीं दिए, कभी खाद नहीं देते हैं। छत्तीसगढ़ के किसानों ने क्या बिगाड़ा है केंद्र की भाजपा सरकार का? और वादा तो किया था 2022 में किसानों की आय दुगनी करेंगे, आय दुगनी नहीं की, पेट्रोल डीजल का दाम दुगना कर दिया। आय दुगनी नहीं की, पेस्टिसाइड्स, ट्रैक्टर के उपकरण पे जीएसटी लगा दिया। इनके किसान विरोधी चरित्र से जनता दुखी है। जहां तक पंद्रह साल की बात कर रहे थे कि पंद्रह साल में हमने बड़ा अच्छा काम किया, मैं दो तीन बातें आपको बताना चाहूंगा। हर आदिवासी परिवार को दस लीटर दूध देने वाली जर्सी गाय किसने कहा था? किसने कहा था हर आदिवासी परिवार से एक व्यक्ति को नौकरी? किसने कहा था एक एक दाना धान की खरीद? किसने कहा था इक्कीस सौ रुपए समर्थन मूल्य? किसने कहा था पांच साल तक तीन सौ रुपया बोनस, और चुनाव के साल देवत रहीन बोनस और बाकी साल पूछत रहीन तय कौन अस? ये इनका रवैया रहा है। किसान आत्महत्याएं कर रहे थे, ये इनका चरित्र रहा है। ये छत्तीसगढ़ विरोधी चरित्र के लोग हैं। अब तो छत्तीसगढ़ महतारी की फोटो एक आत्म परिसर में अपने भाजपा कार्यालय में लगाने लगे ये लोग, लेकिन छत्तीसगढ़ के लोग वो दिन भूले नहीं हैं जब डॉक्टर केशव सिंह ठाकुर को छत्तीसगढ़ की बात करने पर धक्का देकर भाजपा कार्यालय से निकाला गया था और अपमानित किया था। छत्तीसगढ़ के लोग उस दिन को भी नहीं भूले हैं। और इस बात को मैं बड़े गौरव के साथ कहता हूं कि भूपेश बघेल सरकार ने छत्तीसगढ़ के किसानों की आत्महत्याएं रोकी हैं, छत्तीसगढ़ के किसानों को समृद्ध बनाया है, छत्तीसगढ़ के गांवों को खुशहाल बनाया है, लोगों के शिक्षा और स्वास्थ्य को हम सर्वोच्च प्राथमिकता दे रहे हैं। छत्तीसगढ़ के विकास की सही संकल्पना है। बस्तर अब माओवादी आतंक से भी मुक्त है, जापानी बुखार और मलेरिया से भी मुक्त है, कुपोषण से भी मुक्त है। रमन सिंह जी की आप बात कर रहे थे, मेरे को याद है जब रमन सिंह जी मुख्यमंत्री थे तो एक बच्चे को गोद में लेके उन्होंने बस्तर में फोटो खिंचवाई।
बच्चे का पेट बढ़ा हुआ था, बढ़ा हुआ पेट कुपोषण की निशानी होता है। और रमन सिंह जी ने कहा कि ये प्रदेश का भावी मुख्यमंत्री है। अरे मुख्यमंत्री तो आप उसको बता रहे हैं, उसका कुपोषण दूर करने के लिए आपने क्या किया? वहां हाट बाजार में जहां सारे गांवों के लोग इकट्ठे होते हैं, वहां इलाज की व्यवस्था क्यों नहीं आपने की? हमारे एक मंत्री हैं कवासी लखमा, ये लोग बार बार व्यंग करते हैं कि वो बिना पढ़े लिखे हैं। उसी कवासी लखमा के क्षेत्र में 150 बंद पड़े स्कूल उसी बिना पढ़े लिखे कवासी लखमा के प्रयत्नों से शुरू हुए। और कवासी लखमा ने कहा कि मैं बिना पढ़ा लिखा रह गया, लेकिन मैं नहीं चाहता कि भविष्य की पीढ़ी में कोई बिना पढ़ा लिखा रह जाए।
शैलेश जी, आपने किसानों का मुद्दा गिना दिया, आपने कुपोषण बता दिया, आपने बेरोजगारी भत्ते के मुद्दे पर क्या किया है और आपने शराबबंदी के लिए क्या किया है, ये दो, दो पॉइंट्स आप इस पर स्पष्ट कर दीजिए।
ये हमारी सोच है। बेरोजगारी भत्ता देना आरंभ हो गया है। हम लोग
कितने फीसदी है बेरोजगारी इस प्रदेश में, कितने फीसदी है? क्योंकि जो जारी आंकड़े हैं उसमें पॉइंट वन परसेंट है।
बहुत अच्छा प्रश्न, बहुत ही अच्छा प्रश्न आपने किया, बहुत ही अच्छा प्रश्न आपने किया।
क्या जमीन पर भी पॉइंट वन परसेंट है?
बेरोजगारी के बारे में देश की स्वतंत्र निष्पक्ष एजेंसियों ने यह पाया कि छत्तीसगढ़ में जहां बेरोजगारी इनके कार्यकाल में तेरह परसेंट थी, वो घट के पॉइंट फाइव परसेंट रह गई है। और नीति आयोग ने बीपीएल की संख्या पंद्रह साल भाजपा के शासनकाल में बढ़ते बढ़ते आबादी की चालीस परसेंट हो गई थी। और अभी नीति आयोग ने अपने लेटेस्ट रिपोर्ट में कहा है कि छत्तीसगढ़ में चालीस लाख लोग गरीबी की रेखा से ऊपर आए हैं। और आपको मैं निवेदन पूर्वक बताना चाहूंगा कि जिस प्रकार से गांव में रीपा का काम चल रहा है, रूरल इंडस्ट्रियल पार्क, गोठानों को हमने ग्रामीण स्वरोजगार का माध्यम बनाया है, जिस तरीके से महिलाओं का सशक्तिकरण हो रहा है, जिस तरीके से काम हो रहा है, इसकी पूरे देश में छत्तीसगढ़ मॉडल एक दूर दूर से उत्तर प्रदेश के लोग आए थे कि किस तरीके से हम काम करते हैं देखने के लिए। योजना आयोग ने साठ पैंसठ अवार्ड अभी तक केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार को दिए हैं। ये दिखाता है कि हमारा काम अच्छा है और इनके आरोप चुनावी आरोप हैं, चुनावी लाभ के लिए लगाए जा रहे हैं, कोई सत्यता नहीं है।
बृजमोहन जी, आपके सारे आरोप चुनावी आरोप हैं और इसके साथ ही जो ग्राउंड लेवल पर आपके लोगों की मौजूदगी है उसको लेकर भी कई सवाल खड़े होते हैं कि अब जब रमन सिंह ने इतना अच्छा काम किया, उनके काम गिनाए जाते हैं, तो अब मोदी जी के नाम की जरूरत क्यों पड़ जाती है? क्यों नेक्स्ट लेवल लीडरशिप छत्तीसगढ़ में इसकी कमी है?
देखिए, आप, आप अगर ये देखें, आप भी मीडिया से हैं, कभी भी जहां पर कोई पार्टी अपोजिशन में होती है वहां लीडरशिप पे चुनाव नहीं होता है, वहां पार्टी के सिंबल पर चुनाव होता है। वो कांग्रेस पार्टी जिस समय भूपेश बघेल मुख्यमंत्री बने उस समय मुख्यमंत्री उनको थोड़ी घोषित किया गया था। बीजेपी का हर कार्यकर्ता भूपेश बघेल है, बीजेपी का हर कार्यकर्ता टीएस सिंहदेव है और बीजेपी का हर कार्यकर्ता के चेहरे पर हम चुनाव लड़ेंगे।
तो कमल वर्सेस पंजे की लड़ाई है।
इनके पास तो एक भी चेहरा नहीं है। बीजेपी का हर कार्यकर्ता चेहरा, क्योंकि इनके चेहरों पर तो कालिख पुत गई है, इनके चेहरे तो भ्रष्टाचार के आगोश में डूबे हुए हैं और इसलिए हमारा हर कार्यकर्ता चेहरा है। अब ये बात कर रहे थे कानून व्यवस्था की। रायपुर में छह दिन पहले एक छह साल की बच्ची के साथ एडिशनल एसपी के कार्यालय के नीचे बलात्कार हो जाता है। दो बहनों के साथ में रायपुर से दस किलोमीटर दूर रक्षाबंधन के दिन बलात्कार हो जाता है। एक शिक्षिका के साथ में शिक्षक दिवस के दिन जशपुर में बलात्कार हो जाता है। एक बच्ची को छह साल की बच्ची के साथ में जो पोटा कैबिन पढ़ाने के लिए बच्चों को पढ़े हुए उनके साथ बलात्कार हो जाता है। ये बलात्कार की घटनाएं यहाँ पर रोज होती हैं और ये सरकार बलात्कार करने वालों में आधे से ज्यादा कार्यकर्ता तो इनकी पार्टी के होते हैं और उनके ऊपर में कार्रवाई नहीं होती है। वो पुलिस वालों को मारते हैं, थानों में घुसकर अपराधियों को छुड़ा कर ले जाते हैं। अभी परसों की घटना है, युवक कांग्रेस के कार्यकर्ता ने सड़क पर मारपीट की, उसके खिलाफ में कार्रवाई नहीं हो रही है। आखिर क्या कांग्रेस के लोगों को गुंडागिर्दी करने की छूट मिल गई है? उनकी सरकार है तो क्या छत्तीसगढ़ के नागरिक का जीवन सुरक्षित नहीं रहेगा? आखिर कांग्रेस जो है वो छत्तीसगढ़ को लूटने के लिए आई है, यहाँ की कानून व्यवस्था को बर्बाद करने के लिए आई है, यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को बर्बाद करने के लिए आई है। और ये बड़ी बड़ी बात करते हैं छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़िया की। अरे छत्तीसगढ़ के गांव में कहां मादर बज रहे हैं, कहां सुआ हो रहा है, कहां कर्मा हो रहा है। छत्तीसगढ़ के बो, बोरोबासी की बात कर रहे थे, इनके अधिकारी जो है, इनके अधिकारी, अरे छत्तीसगढ़ का गांव का मजदूर क्या टेबल कुर्सी में कांटा चम्मच से बासी खाता है क्या?
तो आप, आपके शासन में नहीं, आप
ये कांटे चम्मच से बासी खाते।
आपके शासन में जीरो परसेंट क्राइम था।
हमारे शासन में जीरो परसेंट क्राइम नहीं हो सकता, ना ये महाभारत काल में था ना रामायण काल में था, परंतु क्राइम पर नियंत्रण होना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
क्राइम को आपका संरक्षण नहीं मिलना चाहिए। अब इनके दो दो विधायकों के ऊपर में चार्जशीट पुटअप हो गई है, दोनों विधायक भाग गए। अगर विधायक भाग जाए, फरार हो जाए, इनके आईएएस अधिकारी, इनके इनके आईएएस अधिकारी, इनके
आपके यहाँ किसी भी दागी को टिकट नहीं मिलेगा इस बार, किसी भी दागी को टिकट नहीं मिलेगा इस बार। आप यही कह रहे हैं, आपके यहाँ इस बार किसी भी दागी को टिकट नहीं दिया जाएगा।
हाँ नहीं दिया जाएगा।
तो टिकट को लेकर इतना असमंजस क्यों है? क्यों पुतले फूके जा रहे थे?
कहां है बीजे?
क्यों इस लिस्ट को लेकर इतनी ज्यादा?
देखिए ये ये नेहा जी, ये स्वाभाविक है, बीजेपी में किसी दागी को टिकट नहीं दी जाएगी और बीजेपी ने 21 टिकट डिक्लेयर कर कर कांग्रेस से अगुवाई ले ली है।
हम्म
बीजेपी आगे बढ़ गई है, इनके पास तो जूतम पैजार चल रहा है टिकटों को लेकर। ये जो असंतोष है, एक अनार सौ बीमार तो होते ही हैं, परंतु बीजेपी के पास में क्षमता है कि वो सब लोगों को संतुष्ट कर सकती है, परंतु कांग्रेस में ये क्षमता नहीं है।
नहीं, अगर इतनी संतुष्टि होती तो सांसदों को यहां पर उतारने की क्या जरूरत पड़ जाती?
और बीजेपी कांग्रेस भी उतारा है। कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो पहले विधायक नहीं, कॉन्फिडेंस है ना।
अगर इतना ही कॉन्फिडेंस है,
जो आज की तारीख में जो जीतने वाला होगा, जो अच्छा होगा, कांग्रेस भी उतार रही है, मध्य प्रदेश में कांग्रेस भी उतार रही है, यहां भी उतारने वाली है। तो ये स्वाभाविक चीजें हैं। जो लीडर होता है वो लीडर होता है, वो चाहे सांसद हो, चाहे विधायक हो, चाहे कार्यकर्ता हो। इसलिए किसी को भी चुनाव के मैदान में पार्टी की सबसे बड़ी आवश्यकता होती है कि वो जीते, और जीतने वालों को चुनाव में उतारना ये पार्टी की योग्यता है कि पार्टी अपने सांसदों को भी विधायक बना सकती है, अपने विधायकों को भी सांसद बना सकती है। इनमें वो दम नहीं है।
शैलेश जी, आपकी पार्टी भी ऐसे ही करने वाली है?
हमारी किसी सांसद को उतारने की कोई योजना अभी तक प्रकाश में नहीं आई है, लेकिन लेकिन इनके जो नौ सांसद हैं वो यदि मैदान में उतरेंगे तो अपनी जमानत भी गंवा बैठेंगे, क्योंकि वे आरोपी हैं।
ये तो कह रहे हैं।
छत्तीसगढ़ के साथ जब मोदी सरकार इन पांच वर्षों में अन्याय कर रही थी, भेदभाव कर रही थी, बार बार छत्तीसगढ़ के लोगों ने गुहार लगाई, बार बार हमने निवेदन किया छत्तीसगढ़ के हित की बात उठाइए, ट्रेनें कैंसिल हो रही हैं, चावल खरीदी में परेशानी हो रही है, जूट के बारदाने नहीं दिए जा रहे हैं, रासायनिक खाद नहीं दिए जा रही है, तब ये नौ सांसद चुप्पी बांधे रहे। अब किस मुंह से जाके वोट मांगेंगे ये नौ सांसद? और दूसरी बात, जो डिप्टी सीएम वाली बात, एक मिनट, मैं
शादी इन्होंने की है और अपनी
सेकेंड एक सेकंड
फिर
बीबी को पालने के लिए हमको बोल रहे हैं।
सर, सर जब आप बोल रहे थे ये बोल नहीं रहे थे,
शादी इन्होंने की है और बीबी को पालने के लिए हमको बोल रहे हैं।
ये गलत बात कर रहे हैं सर।
अरे आपकी सरकार बनाई है लोगों ने, आपको जिम्मेदारी दी है, आप काम
मुझे
जब आप बोल रहे थे सर इन्होंने नहीं हस्तक्षेप किया उसमें, अब आप
करिए।
एक बार मैंने इंटरप्ट नहीं किया इनको, और ये लगातार इंटरप्ट करते हैं।
मत करिए।
डिप्टी सीएम बनने से सीएम कमजोर हो जाता है। अरे अनेक राज्यों में सरकार में डिप्टी सीएम होता है, कहीं डिप्टी सीएम बनने से सीएम को कमजोर होने के नया शिगुफा छोड़ा है। और दिवस की बात कर रहे थे, छत्तीसगढ़ के आदिवासी भूले नहीं हैं। ठीक आदिवासी दिवस के दिन नौ अगस्त को इनने अपने प्रदेश के आदिवासी अध्यक्ष को रवाना करके उसको छुट्टी कर दी थी और उसकी जगह गैर आदिवासी को अध्यक्ष बनाया था। इस पार्टी का चरित्र छत्तीसगढ़ विरोधी है, भाजपा का चरित्र आदिवासी विरोधी है, भाजपा का चरित्र किसान विरोधी है, गरीब विरोधी है। इसको छत्तीसगढ़ के लोग समझ भी गए हैं और भाजपा इसके नतीजे भुगतने के लिए तैयार रहे इन चुनावों में।
तो आपके यहाँ पूरी संतुष्टि है पार्टी में, टिकट बंटवारे को लेकर नाम तय है और दूसरी तरफ टीएस सिंहदेव जो है वो प्रधानमंत्री की तारीफ करते हैं।
आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया, मैं
हम तो शुभकामनाएं देते हैं,
अरे सर फिर से आप बोल रहे हैं।
धन्यवाद।
हम शुभकामनाएं दे रहे हैं कि शैलेष नितिन जी को टिकट मिल जाए, हम इसकी शुभकामनाएं देते हैं।
आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया, I thank you for this question. प्रधानमंत्री के प्रति आदर और सम्मान व्यक्त करना, यही तो हमारी और इनकी संस्कृति का अंतर है। इनका चाल चरित्र और चेहरा आपने देख लिया और हमारा चाल चरित्र और चेहरा देख लीजिए कि जो सम्मान देने का काम है वो हम लोग बखूबी करते हैं। अगर टीएस सिंहदेव ने सम्मान दिया तो उसको अपनी तारीफ समझ के जिसको खुश होना है हो ले।
नहीं, सम्मान तो सम्मान तो खड़गे जी को भी दे सकते थे, सोनिया गांधी जी को भी दे सकते थे, प्रधानमंत्री जी को इतना सम्मान दे दिया कि पूरे देश में चर्चा होने लगी।
देखिए, मैं पुनः कहूंगा, प्रधानमंत्री देश के प्रधानमंत्री तो हैं, बीच में उनके खिलाफ किसी ने, पाकिस्तानी ने कुछ कहा था तो हमारे मुख्यमंत्री ने भी उनके समर्थन में बयान दिया था। जहां तक देश का सवाल है, कांग्रेस के लिए देश सबसे पहले है, देश प्रथम है, बाकी चीजें बाद में हैं। और दूसरी बात, टिकट वितरण में आपका सवाल बहुत अच्छा था, मैं दो मिनट में उस सवाल को लेना चाहूंगा।
आपको मिल रहा है आपके
भाजपा क्या करती है? भाजपा क्या करती है? अमित शाह जी आते हैं शाम को, रात को बैठक लेते हैं यहां एक, यहां उनके पार्टी कार्यालय में, और प्रदेश भर से भाजपा के नेताओं की स्कॉर्पियो और इनोवा रवाना होती हैं, कार्यालय में इकट्ठा होती हैं, मीटिंग लेके चली जाती हैं। टिकटें कैसे डिक्लेयर हो रही हैं? दिल्ली से डिक्लेयर हो रही हैं। हमारी पार्टी में क्या हुआ? हमने ब्लॉक स्तर पे आवेदन बनाए, ब्लॉक की स्क्रूटनी के बाद वो जिला स्तर पे गए, प्रदेश चुनाव समिति की बैठक हुई, उसके बाद स्क्रीनिंग की बैठक हुई है, अब सीईसी में मुहर लगेगी। कांग्रेस में लोकतांत्रिक प्रक्रिया से कार्यकर्ताओं की भावना देखकर, जन भावनाएं देख के टिकट वितरण हो रहा है। भाजपा की तरह प्रत्याशी थोपे नहीं जा रहे हैं जिनके पुतले जलाए जा रहे हैं। धरतीवा में हुआ ना, कई जगह हो रहा है। कार्यकर्ताओं में जो क्रोध और गुस्सा उमड़ रहा है वो इसी कारण है कि इन लोगों ने अलोकतांत्रिक प्रक्रिया अपनाई है, डिक्टेटरशाही की है।
अलोकतांत्रिक प्रक्रिया है आपके यहाँ, और जो रोज समीक्षा मंगाई जाती है दरअसल वो प्रोसेस नहीं है और ना वो उसका पालन कांग्रेस पार्टी करती।
देखिए, ऐसा है, ये शैलेश जी अभी जरा खुश हो लें, थोड़े दिन बाद इनको मालूम पड़ेगा कि यहां से जितने नाम गए हैं उसमें किसी को टिकट नहीं मिली है।
सर कितनी सीटें आ रही हैं आपकी?
जो टिकट जो है BJP comfortable two third majority में आएगी और यहां पर सरकार बनाएगी।
टू थर्ड।
और, और,
शैलेश जी आपकी कितनी सीटें आ रही हैं?
भरोसे की सरकार अब की बार पचहत्तर पार।
और कांग्रेस में
75 पार।
ऐसा है, बिल्ली के भाग से हर बार छींका नहीं टूटता है, एक बार टूट गया है। अब छत्तीसगढ़ की जनता समझ गई है कि ये वो जो रंगे सियार होता है ना, कि वो सियार रंग रंग कर और लोगों को बोलता है मैं शेर हूं, परंतु जब बरसात गिरता है, जब बरसात गिरती है तो वो सियार लोगों को
हाँ। शैलेश जी, एंटी इनकम्बेंसी क्यों आपकी सरकार के लिए?
नहीं है कुछ नहीं
समझ में आता है कि ये सियार है, ये शेर नहीं है, ये हमको बेवकूफ बना रहा था। ये कांग्रेस की पार्टी और भूपेश बघेल जी रंगे सियार हैं, और उसको मैंने नहीं, टीएस सिंहदेव ने बता दिया कि वो रंगे सियार हैं।
सर आपके पास जुमले बहुत हैं सर। सर शैलेश जी से जवाब ले।
ना हम बिल्ली हैं ना हम सियार हैं, हम छत्तीसगढ़िया हैं और छत्तीसगढ़ी मां के सच्चे सपूत हैं। लक्ष्मण मस्तूरिया हमारे छत्तीसगढ़ के बहुत बड़े कवि हुए हैं, जन कवि हुए हैं। उनकी दो लाइन आपको सुना के बात को खत्म करूंगा। मंदिर छत में कौआ बैठे, मंदिर में, देवता के मंदिर में ऊपर छत में अगर कौआ बैठ जाए, मंदिर छत में कौआ बैठे, देवता ले बड़े बाजा थे, जागा वाले बघवा छत्तीसगढ़ के अब कोलिहा मन ललकारत है।
अर्थात भी बता दीजिए सर, इसका मतलब।
अब जो है, अब जो है, अब जो है, अब जो है, अब छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ के जो कोलिया हैं वो कांव कांव करने लगे हैं।
मंदिर के छत में बैठकर कौआ देवता से बड़ा नहीं हो जाता। मंदिर के छत में बैठा हुआ कौआ देवता से बड़ा नहीं हो जाता। और
छत्तीसगढ़ के कोलिया कांव कांव करने लगे हैं।
छत्तीसगढ़ के शेर अब जाग गए हैं।
और ये मान लीजिए जब, जब कोलिया कांव कांव करता है तो उसका जाने का समय आ गया है।
कोलिया के ललकारने से शेर डरने वाले नहीं हैं। ललकारते रहे कोलिया, शेर ही
चलिए
छत्तीसगढ़ के कोलिया,
जीतेंगे, छत्तीसगढ़ के लोग
वक्त हमें इतने की
छत्तीसगढ़
जीतेंगे।
इजाजत देता है।
के कोलिया माने कांव कांव करत है एकर मन के
शैलेश जी और बृजमोहन जी,
कोलिया हुआ हुआ करते दाऊ, काम काम नहीं कराए।
अब नहीं सहीबो, अब नहीं सहीबो, बदल के रहीबो। ये छत्तीसगढ़ के जनता ने तय कर लिए है। छत्तीसगढ़ के जनता है तय कर ले है कि अब नहीं सहीबो, बदल के रहीबो।
ठीक है,
और ये जोन भ्रष्टाचारी
आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया।
ये तो भाजपा का स्लोगन है जो रिजेक्ट हो गया।
माने, अन्यायी माने, अत्याचारी माने, ये मान ला बदल दे।
बदलाव छत्तीसगढ़ में आता है नहीं, ये जनता तय करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का इस मंच से जुड़ने के लिए।
चलिए नेहा जी, धन्यवाद आपको।